नमस्कार दोस्तों, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का ये खुश्रा सा डिजाइन लाए हूँ, जिसे आप किसी भी लेडीज प्रोजेक्ट में या बच्चों के स्वेटर में डालेंगे, ये बहुत ही अच्छा लेगा। और इसे बनाना बहुत ही आसान है, पिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं। डिजाइन बताने से पहले आपसे अन्रोध है कि यदि आप मेरे चैनल में पहली बारा हैं, तो क्रिप्या चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कहलें। कोई भी design में डालो वो सबसे पहले आप तक पहचए लिए इस design को बनाने के लिए आप कितने भी फन्दे आ सकते हैं, आप अपने according दे Wise रzusटें तो border बनाने के बात यह design का पहला लाइन है और साम दे सको को करेंगे अब दूसरे color के उनसे एक फंदा सीधा बनेंगे, next फंदे को slip करेंगे, इन्ही दो फंदु को हमें पूरी सलाग में दोजाना है, एक फंदा सीधा बनना है, एक फंदे को slip करना है, नेकस्ट फंदा सीधा, पर्ल वाइस लिप करेंगे नेक्स्ट फंदे को सीधा बुनेंगे पर्ल वाइस लिप करेंगे सीधा लिप सीधा तो इन ही दो फंदो को दूर आते हुए हम पूरी लाइन कम्प्रीट के देगा अब हम आजाते हैं रॉंग साइड में और ये दिजाइन का दूसरा राइन है तो स्लिप किये हुए फंदे को हम स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे को सीधा बूरेंगे इन ही दो फंदो को हमें पूरी स्लिप किये हुए फंदे को सीधा बूरेंगे इन ही दो फंदो को दूराते हुए हम पूरी स्लिप करेंगे तीसरी लाइन और सामने से और दूसरे कलर के उन से ही अब जिस फंदे को हमने बुना है उसे हम स्लिप करेंगे और जिस फंदे को स्लिप किया था तो इसे हम सीधा बुनेगे इसे पिछले लाइन में हमने बुना था तो इसे हमें स्लिप करना है और ये देखिए स्लिप किया हुआ फंदा है तो इसे हमें बुना है Slip करना है, next fontay ko बुHN Mueller Slip करना है, next fontay ko बुHN Tumb house इन्ही दो फंदो को दूराते हुए हमें पूरी Line complete करेंगे है अब हम आ जाते हैं Wrong side में और यह design का चोता Line है तो चौtesthe Line में हम बुने हुए fontay ko सीधा बुनेंगे बुन अपनी जोर करेंगे slip कि हुए फंदे को slip करना है बुने हुए फंदे को सीधा बुनना है उन अपनी और करना है slip कि हुए फंदे को slip करना है सीधा उन अपनी और slip कि हुए फंदे को slip करना है तो दो ही फंदो को हमें इन पूरी लाइन में दोराना है बुने हुए फंदे को सीधा बुनना है और देखे ये दागा दिखाए दे रहा है यानि ये स्लिप किया हुआ फंदा है तो इसे हमें स्लिप कर लेंगे और अगले फंदे को सीधा बुनना है तो हमने चार लाइन कम्प्रीट कर लिया अब इन ही चार लाइनों को हमें अब दूसरे कलर के उन से जो हमारा ये प्रैमरी कलर का उन है इससे बुनेंगे पहले फंदे को सीधा बुनेंगे नेक्स फंदे को स्लिप करेंगे फिर सीधा बुनेंगे फिर स्लिप करेंगे चार ल दिजाइन बाद हमें उनका कलर बदल देना है दिजाइन बहुत आसान है और बहुत बनाने में देखिए कितना आसान है बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं दिजाभल बना है ऐसे स्ट्रिप के हुए फंदे को स्ट्रिप कर लेंगे और बूने हुए फंदे को सीधा बना है, बुने हुए फंदे को सीधा बना है कि दूसरे Gary के उन से ये तीसरा लाइन है तो उस बुने शफन्दे को स्लिप करेंगे और ये फनदा स्लिप किया हुए तो इसे हम सीधा बुने के बुना फंदा है इसे हमें स्लिप करना है और देक estás stuck किया हुए दूसरे कपंदा तो इसे हमें सीधा बनना है, एक फंदे को स्लिप करना है, नेक्स फंदे को सीधा बनना है, इन ही दो फंदो को दूर आते हुए हमें पूरी लाइन कम्प्लीट करने है, दूरी फंदे का डिजाइन है, और दूरी लाइन का एक फंदे को स्लिप करना है, तो इसे हमें सीधा बनना है, उन अपनियों इसे स्लिप किया है, तो इसे स्लिप करना है, तो ही पंदे का डिजाइन है बुर्म हुए पंदे को बुर्ण है और स्लिप किये हुए बंदे को स्लिप करें यह डिजाइन बनके त्यार है सामने से यह ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा बिस अबस्ति को बाएधु आपके सामने है यह यह आपको अचाह लगा हुए जिख देक स्याक्षिछ को में इसक्राइब प्रेंग शॉइन के अच्क फाल वाचिण